बिहार चुनाव नज़दीक आ रहे हैं। सितंबर में होने वाले बिहार विधानसभा चुनावों के लिए सबने कमर कस ली है, लेकिन इसी बीच इस चुनाव में दिलचस्प ट्विस्ट आ गया है। Lalu Yadav की बहू अपने ही पति के खिलाफ चुनाव लड़ सकती हैं। जी हां, ये संभावना हम नहीं जता रहे। राबड़ी की बहू Aeshwarya Rai अपने ही पति TejPratapYadav के खिलाफ चुनाव में बिगुल फूंक सकती हैं। ये बात खुद ऐश्वर्या के पिता ने मीडिया में कही है। ऐश्वर्या के पिता चंद्रिका राय ने टाइम्स न्यूज़ नेटवर्क से बात करते हुए बताया कि उनकी बेटी बिहार विधानसभा चुनाव में मैदान में उतर सकती है। उन्होंने कहा कि ऐश्वर्या किस सीट से लड़ेंगी, किस पार्टी की टिकट से लड़ेगी या किसके खिलाफ लड़ेगी, ये फैसला लेने के लिए वो पूरी तरह से आज़ाद हैं। उन्होंने ये साफ किया कि ऐश्वर्या तेज प्रताप के खिलाफ भी चुनाव लड़ सकती हैं और वो जो भी फैसला करेगी मैं उसके सपोर्ट में रहूंगा। इस तरह के ऐश्वर्या के पिता ने स्पष्ट किया कि वो ऐश्वर्या को चुनाव लड़ने से नहीं रोकेंगे। अगर ऐसा होता है तो ऐश्वर्या और तेज प्रताप के बीच पारिवारिक जंग के बाद सियासी जंग भी देखने को मिल सकती है। आपको बता दें, ऐश्वर्या और तेज प्रताप की दो हज़ार अठारह में शादी हुई थी, लेकिन ये शादी लंबे समय तक नहीं टिक पाई और कुछ समय बाद दोनों अलग हो गए। इस बीच दोनों परिवार ने एक दूसरे पर जमकर आरोप प्रत्यारोप लगाए। ऐश्वर्या के पिता चंद्रिका राय की माने तो ऐश्वर्या जल्द ही मीडिया में आकर अपनी चुनावी रणनीति के बारे में बताएंगी। सियासत की रणनीति तभी बनती है जब चुनावी मैदान में उतरने की तैयारी हो रही हो। चंद्रिका राय बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री दरोगा राय के बेटे हैं। चंद्रिका राय का राजनीतिक कैरियर उन्नीस सौ पिचासी में शुरू हुआ। कांग्रेस के टिकट पर चुनाव लड़े और विधायक बने। उन्नीस सौ नब्बे में वे लालू प्रसाद की यह पार्टी में शामिल हुए। दो हज़ार पाँच और दो हज़ार दस के चुनाव में चंद्रिका राय जदयू के छोटेलाल राय से हार गए थे, लेकिन दो हज़ार पंद्रह में चंद्रिका फिर से जीत गए। अब इस बार दो हज़ार बीस में चंद्रिका ने जदयू का दामन थाम लिया है। उन्होंने हाल ही में राजद पार्टी छोड़ दी और नीतीश की जदयू में शामिल हो गए। चंद्रिका राय ने पार्टी ज्वाइन करने के बाद कहा कि आर जे डी गरीबों की पार्टी नहीं रही है। पार्टी ने पुराने कार्यकर्ताओं की अनदेखी की है। जिन गरीबों ने पार्टी को इस मुकाम तक पहुंचाया, आज उनकी बात नहीं सुनी जा रही है। आज पार्टी पैसों वालों की पार्टी बन गई है, इसलिए हम लोगों ने पार्टी को छोड़ने का फैसला किया है। नीतीश ने समाज को आगे बढ़ाने के लिए जिस प्रकार से काम किया है, उससे हम सभी प्रभावित हैं। वहीं राजद में अभी भी सीट को लेकर काफी कश्मकश जारी है। लालू प्रसाद के बड़े बेटे TejPratapYadav अपना चुनावी क्षेत्र बदल सकते हैं। अगले विधानसभा चुनाव में वो हो सकता है कि महुआ की जगह हसनपुर विधानसभा क्षेत्र से मैदान में उतरें। इसका संकेत उन्होंने ट्वीट के माध्यम से दिया। वहीं राजद प्रमुख लालू प्रसाद ने ट्वीट कर नीतीश सरकार के पंद्रह साल विकास के सरकार के दावे पर निशाना साधा है। लालू प्रसाद ने राज्य सरकार की पंद्रह साल की खामियां गिनाते हुए नीतीश सरकार को बिहार पर एक भार बताया। अगर ऐश्वर्या और तेज प्रताप एक दूसरे के खिलाफ एक ही सीट से चुनाव लड़ते हुए नजर आते हैं तो बिहार चुनाव का दृश्य किसी फिल्म की तरह रोमांचक हो जाएगा। खैर, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। फिलहाल आप बिहार चुनाव से जुड़ी तमाम अपडेट्स के लिए जुड़े रहें TARKASH के साथ और लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें।